ऍजीर अगे के इस यूटूब चेनल पर आप सभी सातियों का स्वागत एडियर बात करेंगे डिलेड़ अप भर्थियों का जो प्रदर्सन है वो नई प्रात्मी से चपर कहा बात्मी के लिए प्रधर्सन है пять प्रात्यपी किस तर पर सामिल होने के लिए तेज किया जा रहा ह पूरी तरीके से आपको अपडेट देंगे कि आखिरकार जो मामला है वो किस तरीके से फस्ता और क्रिटिकल स्टेज पर दिख राये डियर। उनको भरने की जो कवायद है उनके लिए ये लोग भरने पर बैठे हुए हैं। प्याटी लेबल से हटा दिया गया था। उसके बाद जो डियलेट के स्टुडेंट हैं उन्होंने माननी कोट के आदेश के आनुकरम के बाद जो फरकार है उस पर दवाओ बनाने का कारेकरम करू किया। और नई प्राथिमिक स्टर की सिच्छक भरती में जो रोड़ा था सारे समाप्त हुए और उसको लेकर के जो धर्ना प्रदस्टन से वो लगातार कर रही हैं। इसी करम में अगर बात की जाए बीएड भरतियों की तो आप देख सकते हैं बीएड की तरफ से भी जो प्रयास है पुना प्राथिमिक में सामिल होने का वो सारे प्रयास किये जा रही हैं। अगर सरसरी देजर से इस लेटर में देखा जाए तो यहां पर कहीं ना कहीं जो डी सीपी सर हैं उनको ये ग्यापन दिया गया है दिल लीक में और उन पर यही सारी चीजे बताई गई हैं कि हम सांती पूर्वक लोक्तांत्रिक तरीके से धर्ना प्रदरसंस करने जा रहे है जो गजट एंसीटी का 28 जून 2018 वाला मानिश चोपिन कोड की द्वारा इन्वाइलडेट कर दिया गया है दरासल हम सरकार से यह मांग करेंगे और एंसीटी से यह मांग करेंगे कि जो तुर्टी उनकी हुई है उसको सुधार करके जो नया गजट है पुना बनाएं और V8 को प्राथमिक इस तरफ पर फुना सामिल करें इस तरीके के जो प्रयास है इसको लेकर के दोनों जो दल है वो अपने अपने निजी स्वार्थ के लिए लगातार परेसान है दियलेट के जो इस्टूडेंट है वो नई प्राथमिक सिच्चक भरती की मांग कर रहे हैं गजट था रद हुआ है गलतियों की वज़ा से उस गजट को पूरी तरीके से दुरुस्त करके फिर से बिएट को प्राथमिक इस तरफ पर सामिल किया जाए फिलहाल देखने वाली बात यह होगी कि डेलेट के लिए क्या नई सिच्चक भरती का रास्ता प्रसस्त होता है य गजट आरिस पर आपको जो अपडेट है वो पलपल की मिलती रहती है फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिंचे भारत